बच्चों, इस पाठ में हम गुणा करके फैक्टर्स के बारे में और सीखेंगे चमपापुर में सभी लोग पिकनिक पर जाने का प्लान बना रहे हैं पिकनिक पर जाने के लिए उन्हें कुछ बसों का इंतजाम करना है हर बस इस तरह से होनी चाहिए कि हर लाइन में बैठे लोगों की संख्या समान हो पहले बस वाले ने इस तरह की एक बस भेजी जिसमें हर लाइन में केवल एक व्यक्ति बैठ सकता है और छे ऐसी लाइने हैं क्या इस बस में छे व्यक्ति बैठ पाएंगे इस प्रश्ण का उत्तर ढूनने के लिए हमें 6 के factors ढूनने होंगे क्या आप factors ढूनने का एक आसान तरीका सीखना चाहते हैं? ये बहुत आसान है बस 6 ये संख्या किन पहाडों में आती है ये देखना होगा आए हम एक के पहाडे से शुरू करें क्या एक के पहाडे में 6 की संख्या आती है? जी हाँ, 6 गुणा 1 है 6 इसलिए इस बस में 6 व्यक्ति 6 लाइनों में एक व्यक्ति हर लाइन इस तरह से बैठ सकते हैं बच्चों ऐसी और कौन सी बसे हो सकती हैं जिनमें 6 व्यक्ति बैठ सकते हैं लेकिन याद रहे हर लाइन में व्यक्तियों की संख्या बराबर होनी चाहिए आए हम छे के सारे फैक्टर्स को ढूंड इस पहली को सुलजाएं क्या दो के पहाडे में छे की संख्या आती है? जी हाँ, तीन गुना दो है छे इसलिए दो छे का फैक्टर है तीन लाइन और हर लाइन में दो व्यक्ति हो गए कितने व्यक्ति? छे अब तीन का पहाडा देखें क्या तीन के पहाडे में छे की संख्या आती है? दो गुना तीन है छे इसलिए तीन छे का फैक्टर है दो लाइन और हर लाइन में तीन व्यक्ति हो गए कितने व्यक्ति? 6 अब आए चार के पहाडे की बारी क्या चार के पहाडे में 6 की संख्या आती है? नहीं इसलिए 4, 6 की संख्या का फैक्टर नहीं है दूसरे शब्दों में यदी किसी बस में 4 व्यक्ति हर लाइन में बैठे तो 6 व्यक्ति 2 लाइनों में तो बैठ पाएंगे लिकिन हर लाइन में व्यक्तियों की संख्या समान नहीं होगी ठीक इसी तरह यदि हम 5 के पहाडे को देखें तो हम पाएंगे कि 5 भी 6 की संख्या का फैक्टर नहीं है और ऐसी बस जिसमें पाँच व्यक्ति हर लाइन में बैठे गाउं वालों के काम की नहीं होगी अब अन्त में हम छे के पहाडे को देखेंगे क्या छे के पहाडे में छे की संख्या आती है? जी या, एक गुणा छे है छे इसलिए छे भी छे की संख्या का फैक्टर है एक लाइन और हर लाइन में छे व्यक्ति इस तरह से एक, दो, तीन और छे ये नमबर छे की संख्या के फैक्टर्ज है और चार और पांच, ये नमबर छे के फैक्टर्ज नहीं है अरे वा बच्चों, हमने छे के सारे फैक्टर्ज ढूंड गाव वालों की मदद कर दी बच्चों, हम पहाडों का उप्योग कर इस तरह से किसी भी नमबर के फैक्टर्ज ढूंड सकते हैं अब आप अपने दोस्तों के साथ आठ के सारे फैक्टर्स ढूंडने का खेल के ले बच्चो इस पाठ में हमने किसी भी संख्या के फैक्टर्स ढूंडने की एक अनोखी प्रक्रिया सीखी अगले पाठ में हम इनके उपयोग सीखेंगे कर दो oने ना शुदेगे क्सिए अवनवन का आप ऐसी एका यार स्यूया में हमने कि झाया सुद्छर्स